अच्छा ऐसा है कि ना अ, पिछली बार अ, जब लास्ट टाइम जो हमारी क्लास हुई थी ना, उसमें जो चीज़ें हमने डिस्कस की थी ना तानिया, वो आज क्योंकि आपका वन ऑन वन का सेशन होता है ना, तो आपको मैं थोड़ा डिफरेंट तरीके से पढ़ा रहा हूँ ताकि कोई चीज़ आपकी रह ना जाए। ठीक है? तो मेरी स्क्रीन शो हो रही है आपके पास?
जी जी हो रही है।
आपने ना अ, थोड़ा कंसंट्रेट रहना है और जो चीज़ें मैं आपसे पूछूँ ना आपने मुझे बतानी है, वरना फिर मुझे रिपीट करनी पड़ेंगी। ठीक है? क्योंकि डेमो वाले लेक्चर में ना जो मैंने आपको पढ़ाया था ना, वो मैंने देखना है कि आपको भूल तो नहीं गए अभी तक। ठीक है?
जी ठीक है।
अच्छा, तो सबसे पहले हमने जैसे बात की थी कि हम जाएंगे अमेज़ॉन डॉट कॉम पे ना, ठीक है, अमेज़ॉन डॉट कॉम पे हम चले गए। तो अब ये बताएं कि आगे हमने क्या करना है। मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ ताकि मुझे पता लगे कि आपको आता है, याद है या नहीं है, या मैं आपको करके दिखाऊँ, मुझे बताएं। ये खुल गया जी अमेज़ॉन।
अच्छा हाँ जी, अब सबसे पहले तो हमने इसका जो ये डिलीवर टू एड्रेस चेंज करना है, इसका पोस्टल कोड हमने चेंज करना है।
शाबाश, ठीक है, ताकि हमें अंदाज़ा हो कि हमने किस मार्केट में काम करना है। फॉर एग्जांपल अगर हमने यूएसए में जाना है तो हम यूएसए का पोस्टल कोड डालेंगे न्यूयॉर्क का, जो कि है वन ट्रिपल ज़ीरो वन। तो ये हमारा इंटरफेस अब टोटल चेंज हो गया है। ठीक है, ये हम यूएसए में एंटर हो गए हैं। ठीक हो गया। अच्छा, उसके बाद यहाँ से हमारी कैटेगरीज ऑन हो जाती हैं। ठीक है ना, थोड़ा सा टच कर रहा हूँ प्रीवियस लेक्चर को ताकि आपको भी रिवील हो जाए, मुझे भी पता लग जाए कि आपको क्या कुछ आता है। यहाँ से हम बेस्ट सेलर्स में जाएंगे, ये सारी बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स आ जाएंगी अमेज़ोन की, जो अमेज़ोन पे सेल हो रही हैं। ये सारी सब कैटेगरीज हो गई हैं। अच्छा, कुछ कैटेगरीज ऐसी हैं जिनमें हम जाएंगे और कुछ कैटेगरीज ऐसी हैं जिसमें हम नहीं जाएंगे। तो या तो आप नोट डाउन कर लें, वरना लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, इसकी रिकॉर्डिंग आपको बाद में मिल जाएगी। ठीक है तानिया, आवाज़ आ रही है?
क्या आ रही है।
ये जो वीडियो गेमिंग वाली कैटेगरी है इसमें हम नहीं जाएंगे। टॉयज़ में भी हम जाएंगे, बट ये यूएसए में कुछ इसकी प्रोडक्ट्स जो हैं वो गेटेड हैं और कुछ अनगेटेड हैं। आपको गेटेड और अनगेटेड का पता है ना?
हाँ जी पता है।
हाँ, मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था। जो गेटेड हैं वो हम सेल कर सकते हैं और जो अनगेटेड हैं उनको हमें गेट करवाना पड़ता है। जो गेटेड है उनको हम नहीं बेच सकते और जो अनगेटेड है उनको हम सेल कर सकते हैं। ठीक है, तो इसकी जो कैटेगरीज हैं, सबसे अच्छी कैटेगरी वो बेबी है, बेबी में जा सकते हैं हम, सेल कर सकते हैं।
हाँ जी।
हेल्थ एंड हाउस होल्ड है, होम एंड किचन है, इंडस्ट्रियल एंड साइंटिफिक, इसमें जा सकते हैं, बट इसमें एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं। किंडल स्टोर में जा सकते हैं, इसमें किचन की प्रोडक्ट्स होती हैं, किचन एंड डाइनिंग, ये भी किचन की प्रोडक्ट्स वाली हैं, इसमें भी जा सकते हैं। पैशियो लॉन गार्डन में भी जा सकते हैं, पेट सप्लाईज में भी हम लोग जा सकते हैं। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल अगर हम बेबी की कैटेगरी लें तो अगर हम ओपन करें तो हमारे पास ये इस तरह की प्रोडक्ट्स ओपन होती हैं। ठीक है ना, तो लास्ट टाइम मैंने शायद आपको बताया था कि ये जो कंटेंट हमारे सामने इस टाइम ओपन हुआ हुआ है, जो हमने ओपन किया हुआ है, इसको हम EBC कहते हैं, इनहेंस्ड ब्रांड कंटेंट।
हाँ जी।
ये जो सामने हमारे शो हो रहा है, जो इसका टाइटल है और जो इसका डिस्क्रिप्शन है, जो भी ये चीज़ें हैं इसकी, ये EBC कहलाती हैं। ठीक हो गया। और मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि ये इसका बाय बॉक्स होता है। ठीक हो गया। तो अब मुझे ये बताएं, इस वक्त बाय बॉक्स किसके पास है तानिया?
जी।
इस वक्त बाय बॉक्स किसके पास है, कौन सेल कर रहा है?
अमेज़न के पास है।
डेफिनेटली हमने जब देखना होता है कि बाय बॉक्स किसके पास है तो हम इसमें आगे देखते हैं, यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आ जाता है कि जब शिप फ्रॉम और ship by sold by Amazon हो तो डेफिनेटली जो है बाय बॉक्स वो अमेज़न के पास ही होता है। ठीक है। और ये सारा जो एरिया है ये कहलवाता है बाय बॉक्स। ठीक है। और फॉर एग्जांपल जैसे ये लिस्टिंग है, ये वाली लिस्टिंग है, इसको अगर हम गौर से देखें तानिया, तो गौर से देखें ये वाली जो लिस्टिंग है इस वाली लिस्टिंग से बहुत डिफरेंट आपको नज़र आएगी। ऐसे ही है ना, कुछ डिफरेंस नज़र आ रहा है आपको उन्नीस बीस का?
क्या डिफरेंस है दोनों में?
आप इसके बुलेट्स देखें, इसका, इसकी जो ये आ, मैं आपको बताता हूँ, देखें इसकी इमेजेस छः हैं, ठीक है, इसकी इमेजेस चार हैं, ऐसे ही है ना। और बाय बॉक्स यहाँ भी अमेज़न के पास ही है।
हाँ जी।
मैं EBC के बारे में बता रहा हूँ कि कुछ ब्रांड ऐसे होते हैं जो अपना जो कंटेंट है वो इतना इन्हेंस रखते हैं कि वो बायर्स को अट्रैक्ट करता है ना, अगर आपका टाइटल अच्छा हो तो। ठीक है। अच्छा तानिया, अब मुझे ये लग रहा है कि हम हमें आगे बढ़ना चाहिए। ठीक है, तो मुझे यहाँ बताएं कि जब हम इसमें आप मुझे बताएं कि एफ बी, मेरी आवाज़ सही आ रही है आपको?
जी। आपकी आवाज़ रुक रही है। हाँ जी, अब ठीक है।
अच्छा, मुझे ये बताएं इस वक्त ये जो आपके पास स्क्रीन शो हो रही है और यहाँ हम गए, यहाँ मुझे ये बताएं कि हमें कैसे पता लगेगा कि कौन सा सेलर एफ बी है और कौन सा एफ बी एम सेलर है?
ये जो शिप शिप बाय कर रहे हैं, जैसे सोल्ड बाय अमेज़न आया तो वो अमेज़न कर रहा है, जो सोल्ड बाय और शिप बाय दोनों एक ही पर्सन के आ रहे हैं, वो एफबीएम है।
गुड हो गया, हाँ ये एफ बी एम सेलर है। ठीक है। अच्छा तानिया, अब मैं आपको ना आज स्टार्ट करने लगा हूँ क्योंकि मुझे समझ आ गया कि आपको सबक याद है, आपको आता है। आज जो हमारी जो क्लास है ना वो है हंटिंग की क्लास। ठीक है, हमने सबसे पहले ना अब ये देखना है कि हमने जो प्रोडक्ट हंट करनी है उसके कितने मेथड हैं।
जी।
ठीक है, वैसे रिकॉर्डिंग तो हो रही है, अगर आप लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो।
जी।
तानिया, बेसिकली हंटिंग के ना चार मेथड हैं। ठीक है, एक है, हाँ मैं आपको लिंक सेंड करूँगा इस रिकॉर्डिंग का।
आप मुझे रिकॉर्डिंग भी शेयर कर देना, मैं वैसे लिख लेती हूँ साथ साथ। ठीक है।
ठीक है,
जी जी बिल्कुल।
हंटिंग के चार मेथड हैं। नंबर वन Manual hunting होती है, ठीक है। और नंबर दो जो हंटिंग होती है वो होती है सेलर स्कैनिंग हम करते हैं। जैसे ये सेलर्स है ना, ये वाले सेलर्स, हम लोग यहाँ से इन सेलर्स को ओपन करके ना हम इनके प्रोडक्ट्स निकाल लेते हैं कि ये जो सेलर है ये कौन कौन से प्रोडक्ट सेल कर रहा है, ठीक है। सेलर स्कैनिंग वाली हो गई। और मैनुअल, जो Manual hunting है वो ऐसे होती है जैसे फॉर एग्जांपल आप अमेज़न पे आए, आप बेस्ट सेलर्स पे गए, यहाँ से बेस्ट सेलर्स पे आ गए। अब ये जो प्रोसेस है ना, यहाँ से आप कैटेगरी में गए और फिर आप सब कैटेगरी में जाना चाहो तो जा सकते हो। ये सब कैटेगरीज आ गए हैं, डायपरिंग इसमें आ गए आप फॉर एग्जांपल। अब ये जो आप कर रहे हो ना, यहाँ से जो आप प्रोडक्ट उठा रहे हो, ये आ जाता है आपका Manual hunting में कि आपको खुद करना पड़ता है सब कुछ, ठीक है। ये मैंने अब यहाँ से प्रोडक्ट ओपन कर ली। ये जो अब तक का हमने प्रोसेस किया है ना, इसे Manual hunting कहते हैं। हमने अगर इस तरह से हम हंटिंग करेंगे तो हमारी Manual hunting करवाएगी। अच्छा, फिर आ जाता है सेलर स्कैनिंग के थ्रू कि हमने सेलर से किस तरह से हंटिंग करनी है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने अभी आपको बताया कि ये जो सेलर सेल कर रहा है ये चीज़, इसको हमने यहाँ से इसका स्टोर ओपन कर लिया, ठीक है। यहाँ से इसकी प्रोडक्ट्स ओपन होती हैं, ये नीचे भी आप कर सकते हो, ये लिखा हुआ है सी ऑल प्रोडक्ट्स, यहाँ से हम इसकी प्रोडक्ट्स ओपन कर लेंगे, ठीक हो गया। ये जो लेफ्ट साइड पे आपको शो हो रही है ना, ये वो ब्रांड्स हैं जो ये बंदा सेल कर रहा है, ठीक है। इसके पास एक सौ अट्ठानवे जो प्रोडक्ट्स हैं ये सेल कर रहा है क्योंकि ये नया सेलर है, ठीक है। और इसका पॉजिटिव रिव्यू हमने देखा कि फाइव स्टार ही हैं, फोर प्लस हैं, ठीक है। इसकी प्रोडक्ट्स में हम लोग आ गए। अब ये सेलर स्नैपिंग इसको कहते हैं, मेथड नंबर टू है ये, ठीक है। और नंबर थ्री है कीपा वाला, कि हमने कीपा से कैसे हंटिंग करनी है, Manual hunting, seller scanning hunting और कीपा के थ्रू हंटिंग, ठीक हो गया। तीन मेथड हो गए। चौथा है रिवर्स हंटिंग। फॉर एग्जांपल हमने सैम्स क्लब ओपन किया या हमने यहाँ पे वॉलमार्ट ओपन कर लिया। वॉलमार्ट और सैम्स क्लब, होम डिपोट, ये सारे के सारे सप्लायर्स हैं, ठीक है। वॉलमार्ट डॉट कॉम, अब यहाँ पे जो सेल्स लगी हुई हैं वालमार्ट पे, अगर कोई चीज़ वालमार्ट सेल कर रहा है जिस पे बहुत ज़्यादा डिस्काउंट आपको शो हो रहा है, डिस्काउंटेड आइटम्स जो हैं जिस पे ऑफ लगा हुआ है, आप क्या करोगे? आप फॉर एग्जांपल एक बात एग्जांपल देता हूँ कि ये एक प्रोडक्ट है, हमने खोल ली वालमार्ट पे। अब हमने इसको टाइटल को कॉपी करना है यहाँ से ऐसे। टाइटल को कॉपी करने के बाद हमने आना है अमेज़ोन पे, आपने वो टाइटल यहाँ पे डाल दिया। तो ये कहलवाता है रिवर्स हंटिंग। तो हंटिंग के फोर मेथड है, ठीक हो गया। अब ये यहाँ पे सेल हो रहा है 54 का। ये हमने जब रिवर्स हंटिंग की है तो ये अमेज़ोन पे कितने का सेल हो रहा है जी? 149 का। ठीक हो गया। यहाँ तक कोई क्वेश्चन आपका?
नहीं, ठीक है।
ठीक हो गया। अच्छा, ये रिवर्स हो गया। अब हमारा जो सबसे बेसिक और सबसे जो इनिशियल जो हमारी चीज़ होती है जहाँ से हम लेके चलते हैं वो हो जाती है मेलवन manual hunting. Manual hunting क्यों हम रिकमेंड करते हैं और ये क्यों इफेक्टिव है? इसके अंदर अ, सबसे अच्छी और ख़ास बात ये होती है तानिया कि हर बंदा या जितने भी वीए जो होते हैं अमेज़ोन पे अपना अकाउंट चला रहे होते हैं, किसी का अकाउंट चला रहे होते हैं, वो सारे के सारे या तो कीपा से यूज़ कर रहे होते हैं, कीपा हंटिंग कर रहे होते हैं ज़्यादातर। मतलब हमें आउट ऑफ द बॉक्स सोचना है कि यार हम कुछ ऐसा सोचें कि जिससे हमें दूसरे की निस्बत अच्छी प्रोडक्ट्स मिल जाएं और जल्दी मिल जाएं। तो उसका क्या हल होता है? उसका हल ये होता है कि आप Manual Hunting करें, और Manual Hunting जो है वो सबसे मुश्किल हंटिंग है। वो कैसे करते हैं कि आप बेस्ट सेलर्स में आए, फॉर एग्जांपल आप बेस्ट सेलर्स में आए, आपने कोई भी सी भी एक कैटेगरी चूज़ कर ली, फॉर एग्जांपल आपने चूज़ कर लिया जी बेबी, चलो बेबी चूज़ कर लिया, बेबी की कैटेगरी में आ गए। अब यहाँ पे ना ये आपको दिखा देगा कि ये मैंने आपको बताया था ना एक्सटेंशन के बारे में, ये हीलियम टेन की एक्सटेंशन है, ठीक है। तो वो बता रहा है कि इसके ऊपर दस सेलर बैठे हुए हैं, उसको फुलफिल अमेजोन कर रहा है, ठीक हो गया। अच्छा, तो अब हमने कोशिश करनी है कि हमने कोई ऐसी हंटिंग तलाश करनी है, कोई ऐसी प्रोडक्ट तलाश करनी है जिसको फुलफिल जो है वो एफबीएम कर रहा हो, या अगर एफबीएम हमें नहीं मिलता तो एफबीए कर रहा हो, लेकिन फिर एफबीए जो है ना उसके पास स्टॉक कम होना चाहिए ताकि जैसी एफबीए वाला आउट ऑफ स्टॉक हो तो बारी हमारी आ जाए। तो हंटिंग का जो है कुछ टेक्निक्स हैं, कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको भी समझा रहा हूँ आहिस्ता आहिस्ता। ये देख रहे हो आप, इसको भी अमेजोन फुलफिल कर रहा है, इसको भी अमेजोन फुलफिल कर रहा है। और हीलियम टेन हमें बताता है स्टार्टिंग में कि इसमें कितनी वेरिएशंस हैं और इस पर कितने सेलर्स बैठे हुए हैं। तो पिछली बार मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि हंटिंग जब हम कोई प्रोडक्ट कर रहे होंगे तो हमने ये देखना है कि एक तो कंपटीशन हमारा कम से कम हो, उस पर सेलर्स कम से कम बैठे हुए हों, ताकि जब हम आके उस प्रोडक्ट पे बैठें तो हमें ही सेल आए। अगर ज़्यादा सेलर्स में, जैसे अभी ट्वेंटी बैठे हुए हैं इस, इस प्रोडक्ट पे सेलर्स, तो अगर हम इस पे जाएंगे तो डेफिनेटली हमें कंपटीशन होगा। तो आप चली जाएं पाँच से ऊपर पे, पाँच से लेके दस तक हों या बारह तक हों, इससे ज़्यादा ना हो। अक्सर लोग पंद्रह में भी चले जाते हैं। अगर पंद्रह पे आप जाएंगे तो आपकी सेल फिर औरों से कम होनी चाहिए प्राइस की। आपकी अगर प्राइस कम होगी तो डेफिनेटली आप उनसे ऊपर आ जाओगे, क्योंकि अमेज़ोन का जो एल्गोरिथम एक ऐसा है, जब जिसकी प्राइस कम होती है वो हमेशा ऊपर ही शो हो रहा होता है। आ, इसकी मैं लाइव आपको दिखा दूँ, देखें अगर बत्तीस वाला है, हालांकि इसका एक सेंट कम है, तो ये देख लें ये ऊपर है, ये महंगा है तो ये नीचे है। इस तरह से ये जितनी ज़्यादा जिसकी प्राइस होगी वो उतना ही नीचे चला जाएगा। अगर आप प्राइस इन सबसे कम कर देंगे फिर भले ही ए, कोई भी बैठा हो तो आप ऑटोमेटिकली ऊपर आ जाएंगे। आपका कंपटीशन अगर बीस भी बैठे हुए हैं ना तो सारे के सारे आपसे नीचे आ जाएंगे, फर्स्ट पे आप आ जाओगे ऊपर ऊपर पे ना। तो प्राइस कम रखने के ये भी सबसे बड़ा बेनिफिट होता है। और प्राइस आप तब कम रख सकते हो जब आपकी हंटिंग ग्रिप अच्छी हो, आपकी हंटिंग अच्छी होगी तो डेफिनेटली आप प्राइस भी कम रख सकते हो। अच्छा, इसको एफ बी ए वाला फुलफिल कर रहा है, यानी कि एफ बी ए होलसेल कर रहा होगा ये इसको। इस पर इक्कीस सेलर बैठे हैं, तो हम अभी नीचे जाएंगे क्योंकि Manual Hunting में तानिया बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की ज़रूरत होती है, आपको जो है वो थोड़ा सा आ, खपना पड़ता है तब जाके आपको प्रोडक्ट मिलती है। ठीक है, अगर हमें जितनी ज़्यादा Manual Hunting हम करेंगे हमें उस पर प्रैक्टिस होगी, आपको प्रोडक्ट्स का पता लगेगा, क्योंकि आपकी आंखों के सामने से प्रोडक्ट जब गुजरती है ना तो आपको आइडिया हो जाता है कि जी ये फ़लाँ ब्रांड है और इस इस प्रोडक्ट को मैंने ऑलरेडी चेक किया हुआ था और अब मैं इस पर दोबारा नहीं जाऊंगी। अच्छा, अब मेन चीज़ जहाँ पे स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं, मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था। अच्छा, अब देखें इसका बाय बॉक्स नहीं है, ये सप्रेस्ड है, इसको हम कहते हैं सप्रेस्ड लिस्टिंग या बाय बॉक्स अनक्वालिफाइड। अमेज़ॉन उस सूरत में किसी भी प्रोडक्ट से बाय बॉक्स छीन लेता है जब वो देखता है कि इसके ऊपर प्राइस वार बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है, और इस जिसने प्राइस रखी हुई है वो मेरी प्राइस से बहुत ज़्यादा है, तो लिहाजा मैं इसको बाय बॉक्स नहीं दूंगा, तो वो लिस्टिंग जो है वो सप्रेट कर देता है। तो जब लिस्टिंग अनक्वालिफाइड होती है तो उसके ऊपर बाय बॉक्स नहीं होता। ये अगर आपको मेरे एरो का निशान नज़र आ रहा हो तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है सी ऑल बाइंग ऑप्शन। तो फिर सेलर सारे के सारे अंदर होते हैं, जो बायर होता है वो क्या करता है, जब उसको कोई चीज़ पसंद आती है तो वो यहाँ पे आके सी ऑल बाइंग ऑप्शन देखता है, फिर वो ये देखता है कि सबसे प्राइस कम किसकी है। अब जिसकी सबसे कम प्राइस होगी वो डेफिनेटली ऊपर होगा, और ये है एफ बी ए सेलर।
ये एफ बी ए सेलर है, इसकी सबसे कम प्राइस है। ये भी एफ बी ए सेलर है, ये एफ बी एम सेलर नीचे आया हुआ है। तो इसकी ये, अगर इसकी प्राइस कम होती तो ये एफ बी ए सेलर से ऊपर आ जाता और एफ बी ए सेलर फिर नीचे आ जाता। तो ये मैटर नहीं करता कि आप एफ बी ए सेलर हो या एफ बी एम सेलर हो, बस आपकी प्राइस कम होगी तो आप ऊपर से हो जाओगे, ठीक है। अच्छा, अब हमने ये देखा कि इसको इस लिस्टिंग पे जो इसको फुलफिल कर रहा है वो एफ बी ए वाला कर रहा है, तो हम इसको सेकंड ऑप्शन पे रखते हैं। अभी हम इस पे नहीं जाएंगे, अभी हम कोई और। अच्छा, एक और बात आनी है बच्चे, आपने ये देखना है कि जिस प्रोडक्ट के ऊपर लिखा हुआ है ना प्राइम, अभी दिखाऊंगा आपको, लिखा हुआ आएगा। कुछ प्रोडक्ट्स ऐसी होती हैं जिनको अमेज़ोन खुद सेल कर रहा होता है अपने प्राइम कस्टमर्स के लिए ना। देखिए जैसे ये अभी नीचे कहीं ना कहीं किसी ना किसी पेज पे शो हो रहा होगा, इस पेज पे शो नहीं हो रहा तो नेक्स्ट पे होगा। तो मैं ये देखें, ये लिखा हुआ आ रहा है प्राइम। ये प्राइम वो प्रोडक्ट्स होती हैं जिनको अमेज़ोन खुद फुलफिल कर रहा होता है, और जो प्राइम आईडी वाले, जैसे फॉर एग्जांपल ये जो हमने यहाँ पे अपना अकाउंट ओपन किया हुआ है ना, मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये जो हमारा अकाउंट है ये हमारा है सिंपल बायर बाइंग वाला अकाउंट। इस पे हमने कोई मेंबरशिप नहीं ली हुई है अमेज़ोन से। तो जब आप अमेज़ोन से कोई मेंबरशिप लेते हो, यानी कि प्राइम आईडी वो आपको एक देता है, उस पर क्या होगा कि आपको डिस्काउंटेड रेट्स देगा वो। फॉर एग्जांपल देख रहे हो आप, इसने लॉगिन मांग लिया हुआ है मुझसे। अब इस पर क्या होगा, जो अगर मेरे पास इसकी लॉगिन होती ना प्राइम आईडी की, तो मेरे पास वो प्रोडक्ट्स जो होती जो कि अमेज़ोन की सेल्स, जैसे अभी हम वालमार्ट पे गए ना, तो वालमार्ट अपनी सेल्स शो करवा रहा था हमें कि जी मेरी इन प्रोडक्ट्स पे सेल लगी हुई है, अगर आप मुझसे ये प्रोडक्ट्स लोगे तो आपको इतने परसेंट डिस्काउंट दूंगा। तो अमेज़ोन भी सेल्स लगाता है अपनी ही प्रोडक्ट्स पे, ठीक है, लेकिन वो सेल सिर्फ उनके पास शो होती है जिनके पास उसकी प्राइम मेंबरशिप होती है। अगर प्राइम की मेंबरशिप आईडी आपके पास नहीं होगी तो वो सेल्स भी आपके पास शो नहीं करवाएगा। जैसे हमारे पास उसकी शो नहीं हो रही है अभी तक, क्योंकि हमारे पास उसकी प्राइम आईडी नहीं है। तो अक्सर लोग आपने देखा होगा जो ए टू ए करते हैं, यानी कि Amazon to Amazon drop shipping करते हैं, वो क्या करते हैं, वो ये करते हैं कि अमेज़ोन की जो प्राइम वाली आईडी है ना, उससे बाय कर लेते हैं कम कीमत पे, और जो अमेज़ोन की जो सेलिंग, जो उनका अकाउंट होता है उस पर सेलिंग कर रहे होते हैं किस प्राइस पे, जिस पे अमेज़ोन प्राइम आईडी से कम पैसों में परचेज़ करते हैं, और फिर यहाँ पे आके सिंपल आईडी से आके सेल करते हैं सेलर सेंटर पे आके ज़्यादा प्राइस पे, उस पर प्रॉफिट मार्जिन भी ज़्यादा होता है। तो वो भी मैं आपको ए टू ए का भी बताऊंगा कंसेप्ट के टू ए हम कैसे कर सकते हैं। तो ये आपको अनक्वालिफाइड सेपरेट लिस्टिंग का भी बता दिया। अब आपको बताऊं कि हम Manual Hunting जो है वो कैसे कर सकते हैं, इफेक्टिव जो मेथड है सबसे ज़्यादा। आपने नीचे आ जाना है बस, ये देखें ये शो हो रहा है प्राइम, ये ऑफ़र जो है वो प्राइम आईडीज़ के लिए है।
मुझे ये जो प्राइम वाला आपने बताया ना, ये ज़रा मुझे दोबारा बताना, मुझे इसकी ठीक से समझ नहीं आई है।
अच्छा, प्राइम का तानिया ये होता है कि ना, जैसे फॉर एग्जांपल ये वालमार्ट है ना, तो वालमार्ट ना अपने गिफ्ट कार्ड शो करवाता है, अपने ना ऑफ शो करवाता है, डिस्काउंटेड आइटम शो करवाता है। इस पे ना सेल लगी हुई होती है, इसके पास आप आओ ना, जैसे अब आजकल वो है ना यार, क्या कहते हैं, क्रिसमस है, तो क्रिसमस पे ना ये अपनी सेल शो करवा रहा है काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट्स पे ना। फॉर एग्जांपल ये पहले ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी थ्री डॉलर का था, अब टेन डॉलर्स का है। ये एटी नाइन का था, अब सिक्सटी नाइन का है। ये तो इस पे क्या होता है, कोई भी सप्लायर जो होता है ना, अपने कस्टमर्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए वो क्या करता है, डिफरेंट किस्म की जो है वो सेल्स शो करवाता है। तो अमेज़ोन भी अपने ही बायर्स के लिए, अपने कस्टमर्स के लिए एक ऑप्शन उसने रखा हुआ है, जिसको वो प्राइम आईडी कहता है। वो कहता है जी कि मुझसे आप प्राइम लॉगिन लें, वो यहाँ पे लॉगिन होती है आपकी आईडी ना, अकाउंट में जाके ना आप लॉगिन करते हो। ये देखो ये ऑप्शन है उसका बच्चे, यहाँ पे आप जब जाते हो तो आप जाके उसकी लॉगिन करते हो, वो कोई आपसे थ्री थ्री थर्टी डेज़ का ट्रायल भी होता है। मेरा जैसे अकाउंट है मोहम्मद साजिद के नाम से, तो अगर मैं इस पर अकाउंट बनाऊंगा तो तीन एक महीने के लिए मुझे ट्रायल मिलेगा। उस पर क्या होगा कि ये वाली जो प्रोडक्ट है ना, ये वाली ये वाली ये वाली मुझे फॉर एग्जांपल यहाँ पे ट्वेंटी का लिखी हुई है ना, तो ये बता रहा है कि ये आपको प्राइम आईडी से जो है वो सस्ती मिल सकती है, तो मुझे ये बारह की मिल जाएगी। तो मैं क्या करूँगा, वहाँ से बारह की लूँगा और यहाँ पे आके बीस की बेच दूँगा। समझ आ गई?
जी जी।
यानी कि इस आईडी से लूँगा और इस आईडी को इस आईडी पे आके सेल कर दूंगा। इस पे हमें क्या बेनिफिट होगा कि हमें शिपिंग वगैरह फ्री मिल जाएगी, क्योंकि अमेज़ोन जो होता है आपको प्राइम आईडी से शिपिंग उसने फ्री देनी है, यहाँ से शिपिंग फ्री देनी है, और यहाँ पे आके अपने अपने कस्टमर से आपने शिपिंग के पैसे ले लेने हैं। तो आठ डॉलर आपको ये बचेंगे और शिपिंग भी आपको बचेगी, डबल प्रॉफिट है। ठीक हो गया, ये आपको प्राइम आईडी का भी मैंने आज समझा दिया होगा। तो Manual Hunting का क्या होता है, आपको चीज़ें नीचे जाके देखनी पड़ती हैं, जो आपका कस्टमर रिव्यू होता है उसके नीचे आप आ जाओ, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, यहाँ पे ये देखो ये प्रोडक्ट्स शो हो रही होती हैं। ये वो प्रोडक्ट्स होती हैं इसके ऊपर प्राइम आईडी नहीं लिखा हुआ, ना अमेज़न चॉइस लिखा हुआ, कुछ पे लिखा हुआ होगा, कुछ पे नहीं लिखा हुआ आएगा। तो फॉर एग्जांपल आप कोई ऐसी प्रोडक्ट उठा लो, मैं फॉर एग्जांपल ये प्रोडक्ट उठा रहा हूँ ऐसी रैंडमली आपको समझाने के लिए। इसका भी बाय बॉक्स अमेज़ोन के पास है, तो हम इसके इस पर भी नहीं जाएंगे। तो इस पर अगर हम अगर हम अगर हम केपा यूज़ करें तो कीपा में तो हम लगा देते हैं ना, वो आ, अपनी एक सेटिंग कर देते हैं, तो उसमें क्या होता है कि हमें वो अमेज़ोन वाली आइटम शो ही नहीं करवाता। वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा जब हम अमेज़ोन की हंटिंग करेंगे कीपा से, तो वो बताऊंगा कि हम कीपा से कैसे हंटिंग कर सकते हैं।
तो Manual Hunting का ये होता है कि आप रेंडमली वो प्रोडक्ट्स ओपन करते जाओ जिनके ऊपर ना तो अमेज़ोन बैठा हुआ है और ना ही प्राइम आईडी शो हो रही है। वो रेंडमली आप ओपन करते जाओ प्रोडक्ट तो आपको समझ आ जाएगा कि वो, ये देखो अब फॉर एग्जांपल इसका जो बाय बॉक्स है वो एफबीएम सेलर के पास है, ठीक है। तानिया समझ आ रही है मेरी बात आपको?
जी जी आ रही।
ये बाय बॉक्स किसके पास है? एफबीएम सेलर के पास है ना बच्चे। शिप फ्रॉम पेटको और सोल्ड बाय पेटको, यहाँ पे अगर ऊपर अमेज़न होता नीचे पेटको होता तो एफबी होता ना, तो ये अब एफबीएम हो रहा है। तो अब देखो ना, अब हम क्या करेंगे, अब हमें समझ आ रहा है कि यार इसकी, इसका जो रेटिंग्स है वो भी 200 से ज़्यादा है, क्योंकि हमने तो अपना क्राइटेरिया ये रखा हुआ है ना, क्राइटेरिया कि जो रेटिंग्स हैं वो 200 से प्लस होनी चाहिए। तो रेटिंग्स 200 से प्लस हैं और हमने अपना बी एस आर रखा हुआ है कि चालीस हज़ार तक होना चाहिए, पच्चीस हज़ार होना चाहिए। इसका जो सब, इसका जो बी एस आर है वो भी सात हज़ार दो सौ तीन है। तो हमें समझ आ रहा है कि यार हम, हाँ एक और चीज़ फिर आ जाती है कि अगर हमने इसकी सेल्स देखनी हो कि इसकी सेल्स कितनी है, तो वो हमने देखनी है, क्योंकि सेल्स अगर अच्छी होंगी तो ही हम इस पे जाएंगे ना। अब हमने इसकी सेल्स देखनी है तो सेल्स का हमें कैसे पता लगता है? फॉर एग्जांपल अगर हम जज कर लेते हैं,
अच्छा, जैसे कि हमारा ये जो रिव्यूज हैं हमारे ये एटीन हंड्रेड हैं, तो ये टू हंड्रेड से प्लस हैं, तो ये हमारे पास अच्छी रेटिंग्स हैं, अच्छे रिव्यूज हैं।
हाँ जी जी,
अच्छा, और बी एस आर जो हमारा वो सेवन थाउजेंड समथिंग है, तो ये हमारा फोर्टीन थाउजेंड तक होना चाहिए, इसके अंडर अंडर ही होना चाहिए, तो तब भी ये हमारे लिए अच्छा है।
हम्म हम्म। तानिया ये ना मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था बच्चे, ये वेरी करता है आपकी कैटेगरी टू कैटेगरी। आपकी अगर कैटेगरी अच्छी है ना तो ये चालीस, फॉर एग्जांपल अगर आप बेबी में हो ना, यार बात सुनो, अगर आप बेबी के अंदर हो ना, इस पे हो, और अगर आपका बी एस आर चालीस हज़ार भी है ना, डज not matter, आप जा सकते हो। जैसे बेबी कैटेगरी का इसका तीन है, अगर कोई बेबी कैटेगरी में आपको प्रोडक्ट मिलती है, इसका बी एस आर चालीस हज़ार है लेकिन सेल्स अच्छी हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ सेल्स हम किस तरह चेक करते हैं, मैंने लास्ट टाइम शायद आपको नहीं बताया पिछली क्लास में।
अच्छा, अगर इसका जो बी एस आर है वो वन होता तो तब वो अच्छा बी एस आर होता हमारे लिए।
फिर तो वो हमारे लिए गोल्डन था ना। मैंने आपको इसकी एग्जांपल यूं दी थी कि अगर क्लास में चालीस बच्चे हों जिसका फर्स्ट पोजीशन आती है ना, तो उसके सबसे ज़्यादा मार्क्स उसके अच्छे होते हैं, सबसे ज़्यादा ज़हीन वो होता है।
हम्म ठीक है।
तो जो चालीस नंबर पे आया हुआ है ना, वो तो फिर जाहिर सी बात है कि वो पढ़ाई में स्लो है ना, तो रैंक जो होता है डेफिनेटली वो वन रैंक वाला जो होता है वो ज़्यादा अच्छा होता है। तो इसका बी एस आर तीन है, तो ये तो बहुत अच्छी और सबसे ज़्यादा सेलिंग, हॉट सेलिंग प्रोडक्ट है, और इसकी रेटिंग भी बहुत ज़्यादा है।
हम्म।
देखो लेकिन इसको आप ये देखेंगे इसको शिप कौन कर रहा है और सोल्ड कौन कर रहा है। इसको अमेज़न सोल्ड कर रहा है और अमेज़न शिप कर रहा है, इस पर हम जा ही नहीं सकते क्योंकि इसके ऊपर अमेज़न बैठा हुआ है। हम जाएंगे हमें सेल नहीं आएगी ना तानिया। तो इसलिए हमने ये वाली प्रोडक्ट चूज़ की है जो मैंने अभी आपको सोच खोल के दिखाई है कि इसके ऊपर अमेज़न नहीं बैठा हुआ, इसके ऊपर हमारे ही जैसा एक एफ बी एम सेलर बैठा हुआ है। तो यहाँ पे आके मैं इसलिए रुका हूँ कि अगर इसकी ये हमारी प्रोडक्ट हमारे क्राइटेरिया पे अगर पूरी उतरती है तो हम इसको सेल कर सकते हैं। अब हम इसको सेल कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा। फॉर एग्जांपल जंगल स्काउट हमारे पास सेल्स एस्टिमेटर है जो हमें बताता है कि इस प्रोडक्ट की मंथली सेल कितनी है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये बेबी कैटेगरी है और इसका बी एस आर तीन है, हम इसमें आ जाते हैं, हम यहाँ पे लिखते हैं बी एस आर तीन है, मार्केट हमारी यू एस ए है ना, यू एस ए कर दिया, कैटेगरी हमारी बेबी है, बेबी कर दिया, एस्टिमेट हमने चेक कर लिया जी कितना है। अब इसकी thirty seven thousand nine hundred and eighty products हैं जो ये हर महीने सेल करता है, ठीक है। आपकी कौन सी प्रोडक्ट है, वो ये वाली प्रोडक्ट है। तो यहाँ से हमें अंदाज़ा होता है कि अगर इसके ऊपर अमेज़ोन ना बैठा होता तो अगर हम ये सेल करते तो हम कर सकते थे। फिर दूसरा ऑप्शन हमारे पास ये होता है, इलीट है, वो क्या होता है ऑप्शन कि हम सी आल बाइंग ऑप्शन में जाते हैं, चेक करते हैं, यहाँ पे देखते हैं बाज़ औक़ात शो नहीं करवा रहा होता है अमेज़ोन कि अमेज़ोन के पास कितना स्टॉक पड़ा हुआ है कितना नहीं पड़ा हुआ। कीपा हमें शो करवाता है। कीपा आपको इसलिए अभी नहीं बता रहा क्योंकि वो थोड़ा सा अगर अभी बताऊंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगी। कीपा से हमें क्या पता लगता है, वो बता देता है आपको कि भाई कितना आपके पास इस वक्त अमेज़ोन के पास स्टॉक है और कितना नहीं है। उसमें क्या होता है कि
ये आप मुझे अगेन बताना, जैसे आपने जंगल स्काउट पे इसको किया है, वो मुझे दोबारा बताना।
देखें बात सुने, हमने ना जंगल स्काउट सेल्स एस्टिमेटर एक फ्री टूल है जो कि हम अपनी सेल्स को मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं। सिर्फ सेल्स बताता है कि किस कैटेगरी के अंदर जो प्रोडक्ट हमने निकाली हुई है उसकी सेल्स कितनी है कितनी नहीं है। फॉर एग्जांपल जो बी एस आर है सबसे पहले हम वो लिखेंगे। अब यहाँ पे ना, यहाँ पर आए, हमने देखा कि इसका बी एस आर तीन है, हमने यहाँ पे आके लिख दिया तीन, जी बी एस आर तीन है। फिर वो हमसे पूछ रहा जी आपकी मार्केट कौन सी है, हमने मार्केट देखी जी, मार्केट तो हमारी डॉट कॉम है, यू एस ए है, यहाँ पे आके हमने अपना डॉट कॉम यू एस ए कर दिया। फिर वो हमसे पूछ रहा जी कैटेगरी कौन सी है, हम कैटेगरी में आए, हमें पता लगा जी कि हमारी कैटेगरी बेबी है क्योंकि हम बेबी में गए थे, याद है ना आपको, ये बेबी लिखा हुआ है। यहाँ पे आके हमने बेबी कर दिया, यहाँ पे आके हमने सेल्स एस्टिमेट कर दिया। क्लिक जैसे ही करोगे ना आप, सामने लिखा आ जाएगा एक महीने में thirty seven thousand nine hundred and eighty product sale कर रहे हैं। ठीक हो गया। अब ये हमें क्लियर हो गया कि यार ये प्रोडक्ट अगर हम सेल करें तो हम कर सकते हैं, क्योंकि इसकी
अच्छा, ये आपने लॉगिन किया हुआ है जंगल स्काउट?
नहीं फ्री टूल है ये, ये देखो लॉगिन नहीं हुआ हुआ, कुछ भी नहीं हुआ हुआ, फ्री में है ये, फ्री में है।
अच्छा अच्छा, ये फ्री में आपको बताता है मतलब सेल करा।
लेकिन जब आप आगे जाओगी ना मेरे साथ, मैं आपको आगे आपको क्लासेस बताऊंगा ना बच्चे, तो मैं आपको जंगल स्काउट से भी एक अच्छा टूल बताऊंगा, वो है कीपा।
आपको कीपा से ही बताऊंगा कि डेली की कितनी सेल है, हफ्ते की कितनी है, ये तो महीने की बता रहा है ना सिर्फ।
नहीं, जंगल स्काउट तो पेड टूल है ना, मैंने यूज किया हुआ है जंगल स्काउट भी और कीपा भी।
जंगल स्काउट पेड तब होता है जब आप उससे वो काम लेते हो जो हम नहीं ले रहे। अगर आपने सिर्फ सेल्स चेक करनी है तो वो आपको फ्री में बताता है।
जैसे कि हम रैंक चेक करते हैं कि इसकी कितना रैंक है या क्या है, तो उसमें तो हम जंगल स्काउट देखते हैं। जैसे मैंने लास्ट क्लास सर की क्लास अटेंड की थी।
वो मैं आपको कीपा से देख के बताऊंगा तानिया।
अच्छा अच्छा, मैंने लास्ट क्लास सर की ली थी ना, तो उसमें था, उन्होंने एक जंगल स्काउट से देख के बताया था।
हाँ, मैं मैं रिकमेंड ही नहीं करता जंगल स्काउट को, क्योंकि जंगल स्काउट को जितना पे करके आपने सिर्फ ये चीज़ें जज करनी है ना, हम उतना ही पे करके ना कीपा से हम हर चीज़ देखें। आपको आईपी कंप्लेन का पता है, आईपी कंप्लेन क्या होता है?
नहीं।
कुछ ब्रांड्स ऐसे होते हैं तानिया, कुछ ऐसे ब्रांड्स होते हैं जो कि आपको अपनी प्रोडक्ट सेल नहीं करने देते। फॉर एग्जांपल, एक अगर ब्रांड है जेब्रा, एक है थ्री एम, तो डिफरेंट ब्रांड्स हैं जो कि आपको रिस्ट्रिक्ट करते हैं कि आपने अगर मेरा ब्रांड बेचा ना बेचा ना तो मैं आपको आईपी कंप्लेन भेज दूंगा। जब वो आपको आईपी कंप्लेन सेंड करेगा तो अकाउंट अमेज़न आपको उसी टाइम वार्निंग दे देगा। अमेज़न ने आपको उस वक्त सस्पेंशन भेज देनी है कि जी आपने ब्रांड जो है वो किसी का चोरी करके आपने लिस्ट किया हुआ है, लिहाजा आप इसको इसका मुझे जवाब देंगे आपने ऐसा क्यों किया है। तो फिर हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं कि जब हमारा कोई नया अकाउंट होता है, जैसे ये नया अकाउंट हमारे पास है, तो जब हमने इसके ऊपर कोई लिस्टिंग करनी होती है ना, कोई भी लिस्टिंग हमने करनी हो तो हम कैटलॉग में जाके ना ऐड प्रोडक्ट करते हैं यहाँ पे आके। तो जब हमने चेक करना हो कि यार ये मैं अपने अकाउंट पे इसको प्रोडक्ट को सेल कर सकता हूँ या नहीं कर सकता, तो हम यहाँ आएंगे इस प्रोडक्ट पे, इसका ये एसन है, ये एसन यहाँ भी शो हो रहा है, यहाँ भी शो हो रहा है। इसको मैं यहाँ से कॉपी करूँगा, यहाँ पे आके मैंने इसे पेस्ट करना है, ठीक है, ये एसन है। तो यहाँ पे आके ना सेल दिस प्रोडक्ट आ गया, ठीक है, सेल दिस प्रोडक्ट। तो यहाँ पे मैंने इसे न्यू कर दिया, और जब मैं इसे सेल दिस प्रोडक्ट करूँगा ना, देखना भी, तो वो यहाँ पे हमें उसने ये नहीं कहा कि आप इससे अप्रूव लो एक, क्योंकि हम जब कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे होते हैं ना तानिया, तो उसके ऊपर दो ऑप्शन होते हैं जिसको हम बोलते हैं सॉफ्ट अप्रूवल होती है, एक हार्ड अप्रूवल होती है। सॉफ्ट अप्रूवल के थ्रू जब आप नए अकाउंट पे जाते हो ना, अब देखें इस प्रोडक्ट के ऊपर ना सॉफ्ट अप्रूवल है और ना ही हार्ड अप्रूवल है, इस पर आप जा सकते हो, इसको आप सेल आउट कर सकते हो। लेकिन हम इसको क्यों सेल नहीं करेंगे, क्योंकि इसके ऊपर अमेज़न बैठा हुआ है, ठीक है। तो कुछ ऐसी प्रोडक्ट्स होती हैं जिसको आपको सेल करने के लिए ना ब्रांड का अप्रूवल चाहिए होता है। फॉर एग्जांपल मैं इसको चेक करता हूँ कि क्या ये मुझसे ब्रांड अप्रूवल मांगता है।
अगर कोई आपको कन्फ्यूजन हो तो आपने पूछ लेना है, बाकी रिकॉर्डिंग तो आपको मिल ही जानी है ना। लेकिन आप जितना क्वेश्चन करोगे उतना ज़्यादा सीखोगे। यहाँ आए आप, ये मैं जस्ट आपको भी चेक करवा रहा हूँ। तो देख रहे हो आप, कुछ प्रोडक्ट्स ऐसी हैं जो कि आपको, ये देखो ये आ गया अप्लाई। ये अप्लाई क्यों आया? यहाँ तो नहीं आया था अप्लाई, जो हमने पिछले वाला ब्रांड जब हमने इसको लिस्ट किया था तो हमारे पास ऑप्शन नहीं आया था अप्लाई वाला, यहाँ पे आ रहा है अप्लाई। इसका मतलब ये है कि आप उस अमेज़ोन से परमिशन ले रहे हो कि क्या मैं इसको सेल कर सकता हूँ या नहीं, तो आप इसको अप्लाई करते हो। तो फिर अब ये यहाँ पे आप रिक्वेस्ट करते हो अप्रूवल की, तो वो जब आप अप्रूवल की रिक्वेस्ट करते हो अपने सेलर सेंटर से, तो अमेज़ोन आपसे इनवाइसेस मांग लेता है, उस प्रोडक्ट की इनवाइसेस मांग लेता है, क्योंकि आपके पास तो वो ब्रांड की इनवाइसेस नहीं है, आपके पास वो चीज़ें आपने ना तो ब्रांड से कोई परमिशन ली हुई ना कुछ। तो आप इस तरह से जब आप आते हो, ये बड़ी आगे की चीज़ें मैं आप जान के नहीं आपको बताना चाह रहा, ऐसा ना हो कि आप यहाँ पे आके स्ट्रक हो जाओ। तो ये जो चीज़ आपको मैंने दिखाई है ना, ये वाली अप्लाई टू सेल, तो ये अप्रूवल है। जब आप अप्रूवल के साथ जब मैं ये सारे के सारी चीज़ें इसको अमेज़ोन को कंप्लीट करके दूंगा ना, तो अमेज़ोन मुझे आईपी कंप्लेन नहीं भेजेगा। ठीक है,
ठीक है, यानी कि हमने इसका क्राइटेरिया ऑलरेडी फुलफिल किया होगा तो फिर वो हमें आईपी कंप्लेन नहीं देगा।
डेफिनेटली जब हम अप्लाई टू सेल करके किसी भी ब्रांड की सॉफ्ट अप्रूवल लेके जाते हैं उस ब्रांड को सेल करके, तो ऑलरेडी हमने ब्रांड से अमेज़ोन से हमने अप्रूवल लिया हुआ होता है उसको सेल करने का, तो अमेज़ोन हमें आईपी नहीं भेजेगा। लेकिन फिर भी कीपा से हम क्या करेंगे, कीपा एक ऐसी टूल है, उसके थर्ड ग्राफ के अंदर ना हमें पता लग जाता है थर्ड ग्राफ के अंदर कि वो हमें आईपी कंप्लेंट्स ब्रांड भेजेगा या नहीं भेजेगा। ठीक है, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा कि वो हमने कैसे देखना है कि वो ब्रांड हमें आईपी कंप्लेन भेजेगा या नहीं भेजेगा। ठीक हो गया, यानी कि आज के लेक्चर में मैंने आपको ये कवर कर दिया है कि सॉफ्ट अप्रूवल क्या होता है, और जो है वो जब आप डायरेक्ट जाते हो ना, जब यहाँ पे लिखा हुआ होता है sell this product apply to sell की जगह, तो इसका मतलब है कि उस पर आपको ब्रांड अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं है, जैसा कि ये वाली प्रोडक्ट थी।
हम इसके कैटलॉग में कैसे गए हैं?
ये मेरा सेलर सेंटर है ना, ये मेरा अकाउंट है, सेलर सेंटर अकाउंट है अमेज़ोन पे। ये देखें ना, ये लिखा हुआ है, ये आप आपका नहीं, ये जो चीज़ है यहाँ पे हम सेलिंग करते हैं। ये नया अकाउंट मैंने आपके लिए बनाया, आप जैसे बच्चों के लिए, ताकि जब आपकी हंटिंग अच्छी होगी ना तो हम फिर उस प्रोडक्ट को यहाँ पे लिस्ट करेंगे और उसको चेक करेंगे कि हम इसको कैसे सेल करते हैं। ये सेलर सेंटर अकाउंट है।
ठीक है ठीक है।
समझ आ गई है ना आपको? जंगल स्काउट का पता लग गया आपको, सॉफ्ट अप्रूवल का पता लग गया आपको, उसके अलावा आपको रिवर्स हंटिंग का भी थोड़ा सा बताया मैंने आज।
हाँ जी।
अच्छा, अब हमने ये देख लिया, अब हम यहाँ इस प्रोडक्ट पे आए हुए हैं। हमने ये देखा कि इसको F B M seller sale कर रहा है और इसको कोई भी सेल नहीं कर रहा, ठीक है ना। तो ये जो प्रोडक्ट है ना तानिया, अब जो बात मैं बताने लगा हूँ ना उसको आपने याद रखना है, ये आगे बड़ी आपके काम आने वाली है। ये जो कैटेगरी हमने खोली हुई है ये किस कैटेगरी में बैठी हूँ ज़रा आप बताएं ना, फोकस में देखना आपका कितना फोकस है आज के लेक्चर में। ये किस कैटेगरी में बैठे हुए हैं बताएं?
ये हम वो उसमें है क्या एनिमल्स की कैटेगरी में।
नहीं, आप यहाँ देखा करो, आप यहाँ देखा करो, हम बैठे हुए हैं पेट की कैटेगरी में,
ये एन हाँ पेट, हाँ वही ना, पेट की कैटेगरी में एनिमल्स।
ठीक है। अच्छा, अब जो जो सेलर है, सेलर का जो नाम है वो क्या है जो सेल कर रहा है?
पेट को।
पेटको है। और पेट की कैटेगरी में जब पेटको आ गया, इसका मतलब ये है कि ये जो सेलर है ये डिस्ट्रीब्यूटर है इसका, इसने इस ब्रांड के साथ अपना डिस्ट्रीब्यूशन अकाउंट बनाया हुआ है और ये इस ब्रांड को सेल कर रहा है इस ब्रांड की डिस्ट्रीब्यूशन के साथ, क्योंकि ये ऑलरेडी सारे पेट की ही। अब इसका स्टोर हम ओपन करते हैं, इसका हमने स्टोर ओपन किया, इसकी हमने प्रोडक्ट्स ओपन कर ली नीचे से आके। अब आपने एक चीज़ गौर से देखनी है तानिया, ये सारी जो प्रोडक्ट सेल कर रहा है ना, ये वो प्रोडक्ट सेल कर रहा है जो कि सारी पेट से रिलेटेड हैं ज़्यादातर। ये भी हमारे जो ये पिरोना है ना, पिरोना ये ब्रांड है पिरोना, और जो अभी ऊपर जो हमने जिस ब्रांड से हम यहाँ पे आए हैं वो भी एक ब्रांड है। ये देखो पिरोना ब्रांड सेल कर रहा है, और उसके अलावा ये ये भी पिरोना की प्रोडक्ट है, एक एक ब्रांड हो गया, ये भी एक ब्रांड है। तो ये ज़्यादातर ब्रांड डिस्ट्रीब्यूशन के साथ जा रहा है, ये ड्रॉप शिपर नहीं है, ये ज़्यादा इसने अपने अकाउंट को एज किया है पहले, उसके बाद ये डिस्ट्रीब्यूशन के ज़रिए जा रहा है। तो इस चीज़ का आपने बड़ा ख्याल रखना है कि जो प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन के साथ सेल हो रही है, जो डिस्ट्रीब्यूटर सेल कर रहा है, उस प्रोडक्ट पे आपने नहीं जाना। समझ आ गई बात?
उस पे नहीं जाना।
उस पर हमने नहीं जाना। पूछें क्यों?
तो हमने क्यों नहीं जाना?
उस पर इसलिए नहीं जाना क्योंकि हमारे पास ब्रांड अप्रूवल अभी नहीं है।
अच्छा अच्छा, हम भी ब्रांड अप्रूवल के साथ जा सकते हैं, जैसे हमें ब्रांड अप्रूवल करता है तो फिर हम जा सकते हैं।
जा सकते हैं, लेकिन अभी तो हमारा अकाउंट ही नया है, तो नए अकाउंट में अगर हमने ये सारी चीज़ें उसको प्रोवाइड करनी हुई, जैसे यहाँ हम आए, अब मैंने यही वाला आइटम लिस्ट करना है, तो इसने मुझसे मांग लेनी है सॉफ्ट अप्रूवल, ठीक है। तो मैं सॉफ्ट अप्रूवल जब उससे मांगता हूँ तो वो मुझसे डिमांड करता है इनवाइसिस की। इनवाइसिस का पता है ना आपको?
इनवॉइसेस क्या वो आपके पहले अकाउंट के स्टेटमेंट्स जो होती हैं वो मांगते हैं?
नहीं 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 नहीं, गलत। इनवाइसिस वो होती हैं जब आप कोई चीज़ बाय करते हो किसी सप्लायर से, डिस्ट्रीब्यूशन से, तो वो आपकी बाइंग रसीद होती है, इसे हम रिसिप्ट कहते हैं।
फिर
वो आपकी होती है इनवाइस, ठीक है। अब इनवाइस तो आपके पास तब होती है ना जब वो आपने पहले से बाय किया हुआ हो। तो अब ये तो आपने पहले से बाय नहीं किया हुआ, तो इनवाइसिस तो आपके पास है ही नहीं। ये देखो मांग रहे हैं ना इनवाइस,
नहीं तो वो हमसे इनवॉइस मांग रहा है तो इनवॉइस हम उसको कैसे दे सकते हैं जबकि हमारे पास वो प्रोडक्ट है ही नहीं, हम तो पहले किसी और का दे रहे हैं।
है ही नहीं। तो इसीलिए मैंने आपको क्लियर कट कह दिया है, शॉर्टकट में मैंने आपको बता दिया हुआ है कि इस प्रोडक्ट के साथ जब हम जाएंगे तो इस पे खपने का फ़ायदा, जब इसने हमसे मांगने सॉफ्ट अप्रूवल है, तो जब इसने हमसे मांगनी इनवाइसेस हैं तो हम इस पे नहीं जाएंगे। लेकिन जब हमारा अकाउंट ओल्ड हो जाएगा ना, जब हमारी कैटेगरी पेट वाली अनगेट हो जाएगी यूएसए में, तो हम क्या करेंगे कि हम इस ब्रांड से ये जो हम हमने जो प्रोडक्ट अभी निकाली हुई थी, ये वाली प्रोडक्ट, हम क्या करेंगे इसके दस पीस ले लेंगे, बारह पीस, ठीक है। दस पीस हम इकट्ठे परचेज कर लेंगे वालमार्ट से, सैम्स क्लब से, होम डिपोट से, ये जितने भी दूसरे अच्छे सप्लायर्स हैं, हम उनसे दस बारह पीस मंगवा के ना अपने वेयर हाउस में रखवा देंगे। वेयर हाउस को मैंने बताया था ना आपको,
हाँ जी हाँ जी।
वेयर हाउस में रखवा देंगे। फिर जैसे ही हमें कोई ऑर्डर आएगा ना तो हम अपने वेयर हाउस से शिप करवाया करेंगे उस प्रोडक्ट को। जब आप वेयर हाउस में अपने प्रोडक्ट मंगवाते हो ना तो ऑलरेडी आपके पास आपकी इनवाइसेस आ जाती हैं आपके वेयर हाउस में ना, तो आप ये अपनी इनवाइसेस यहाँ पे सबमिट करवा दो आके इसको।
ठीक है।
उससे क्या होगा कि एक तो आपकी कैटेगरी भी अनगेट हो जाएगी ये वाली, ठीक है, ये वाली, और इनवाइसेस आ जाएंगी तो आपको आईपी भी नहीं आएगी, आप खुल के खेल सकते हो, आप फिर जितनी मर्जी सेलिंग करो इस प्रोडक्ट में आप कर सकते हो। ठीक हो गया। यहाँ तक कोई सवाल, कोई चीज़ समझ ना आई हो, कुछ कंफ्यूजन हो तो बताओ मुझे।
हम्म। नहीं, यहाँ तक तो मुझे लग गया पता चलेगा। वो जो Manual Hunting आपने बताई है ना, बस उसका मुझे नहीं सही से पता लगा क्योंकि वो मैंने जो हंटिंग देखी थी ना।
Manual Hunting में ही मैं अभी तक फंसा हुआ हूँ, आपको मैं अभी Manual Hunting में ही हूँ और हम Manual Hunting से ही यहाँ तक पहुँचे हैं। Manual Hunting हम कैसे करते हैं शुरू से बताऊँ?
जी थोड़ा सा बता दें बस, बाकी मुझे पता लग गया।
अब मैंने सारा कुछ क्लोज कर दिया आपकी आसानी के लिए ताकि आप कंफ्यूजन ना हो। ये देखो कंफ्यूजन ना हो आपको, अमेज़ोन खोल लिया। Manual Hunting हम इस तरह से करते हैं। बेस्ट सेलर्स में गए, सब कैटेगरी में जाते हैं, कोई भी कैटेगरी ले लें। फॉर एग्जांपल आप पैशियो लेन गार्डन ले लें, फॉर एग्जांपल इसकी सब कैटेगरी आप ले लें जी, कीड़े मार वाले, मारने वाली दवाई जो पेस्ट कंट्रोल होता है, जिसको हम गार्डनिंग में ज़्यादातर यूज़ करते हैं। ठीक है, सब कैटेगरी में आ गई हैं। अब आप इसकी दोबारा सब कैटेगरी में आ जाएं, किसी भी एक में चले जाएं, इसमें आ जाएं बेशक। ठीक है जी, ये Manual Hunting का मेथड बता रहा हूँ, इसको गौर से देखिएगा। थ्रू आउट आपकी जर्नी में ना ये चीज़ें इस्तेमाल होने वाली हैं। ये आज भी और दस साल बाद भी ये चीज़ कारआमद है, सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड है Manual Hunting. सब कैटेगरीज में आपने घुसते चले जाना है जहाँ तक आप आ सकती हैं। ठीक है, अब ये देखें, इसी चीज़ का मैं वेट कर रहा था। ये क्या लिखा हुआ है, फुलफिल्ड बाय,
मर्चेंट।
यानी कि एफ बी एम सेलर। तो इस प्रोडक्ट को हमने खोल लेना है। मैंने आपको पहले बताया था कि Manual Hunting में हमने सिर्फ ये देखना है कि जिसको फुलफिल मर्चेंट कर रहा होगा हमने उस प्रोडक्ट को हमने ओपन करना है। अब ये देखो, इसको भी फुलफिल मर्चेंट कर रहा है, इसको भी। तो हमने ना क्या करना है, फॉर एग्जांपल हम इस एसन को पहले ओपन कर लेते हैं। इसको मैंने ओपन कर लिया, मैंने see by all buying option देख लिए इसके, यहाँ से आके इसको दस लोग सेल कर रहे हैं,
हमारे सेलर भी दस से चार से दस के दरमियान में होने चाहिए।
नहीं बारह तक हो जाएं आपके।
बारह तक हो जाए, ठीक।
ये देखो बाय बॉक्स सिस्टम इस बंदे के पास है, ठीक है, और ये बीस की सेल कर रहा है, ठीक है, एफ बी एम सेलर है।
जी।
ये एफ बी ए वाला नीचे आया हुआ है, देख लो आप, ये भी एफ बी एम है, ये एफ बी ए वाला नीचे आया पड़ा है, ये एफ बी एम भी है, ठीक है। अब हमने ना एक और चीज़ देखनी है, ये ज़रूरी तवज्जो से सुनिएगा बात। हमने ये देखना है कि जो प्रोडक्ट हमने ऑन की है क्या उसको सारी पुराने सेलर सेल कर रहे हैं या कोई नया भी कर रहा है। अब इसका जो बाय बॉक्स है ना वो पुराने सेलर के पास है। अब हमें कैसे पता लगा कि वो पुराना सेलर है? ये रेटिंग्स देखी है हमने, इसकी रेटिंग जो है वो हज़ारों में है। इसका मतलब है कि इसको पुराना सेलर जो है वो बेच रहा है और बाय बॉक्स पुराने के पास है। अब ये रेटिंग इतनी ज़्यादा कैसे, मैं आपको बताता हूँ। जब आप बीस ऑर्डर फुलफिल करते हो तो आपको एक रेटिंग मिलती है, बीस ऑर्डर फुलफिल करने के बाद आपको एक रेटिंग मिलती है, तो इसने हज़ारों ऑर्डर्स फुलफिल किए हैं तो उसकी रेटिंग इतनी हुई है, ठीक है। ये वाला भी बहुत हैवी रेटिंग वाला बैठा हुआ है, ये भी हैवी रेटिंग वाला बैठा हुआ है, ये भी हैवी रेटिंग है, मेरे हिसाब से रेटिंग ज़्यादा है। ये बैठा हुआ है कम रेटिंग वाला, साल पुराना है, ठीक है, साल के अंदर अंदर का होगा। ये भी कुछ नया है। अच्छा ये भी, अब हमने इसको कर दिया ऑप्शन बी, इसको अभी इसको बंद नहीं करना, खोले रखना है। और कौन से हैं जी जिसको मर्चेंट कर रहा है फुलफिल, और ये है जिसको फुलफिल मर्चेंट कर रहा है, ये रही वो प्रोडक्ट, इसको ओपन कर लिया। और कौन है जी ये, इसको ओपन कर लिया। और मैंने, मुझे याद पड़ता है मैंने कुछ प्राइस का भी आपको क्राइटेरिया बताया था कि जो प्रोडक्ट हमने हंट करनी है उसकी प्राइस कितनी होनी चाहिए, ज़रा बताएंगे आप?
प्राइस हमारी आपने बताई थी पंद्रह से मेरे ख्याल से पच्चीस के दरमियान में।
पंद्रह से मैंने आपको बताया था कि ऊपर होनी चाहिए, अठारह से पैंतीस छत्तीस की, क्योंकि कुछ सप्लायर्स ऐसे हैं यूएसए में, Sam's Club, Walmart, Home Depot और भी बहुत ज़्यादा ऐसे सप्लायर्स हैं जो कि थर्टी फाइव प्लस जो प्राइस है उस पर आपको शिपिंग फ्री देते हैं, ठीक है। अगर आप
ये प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं है?
कौन से वाली
पंद्रह से पैंतीस।
ज़्यादा है
हाँ, कुछ ऐसी चीज़ें जो हमने खरीदी है उसके लिए ज़्यादा नहीं है प्राइस?
देखें ना, मेरी बात सुने, मैं आपको बताता हूँ, सुने। ये तो मैंने आपको सिर्फ एक आपको क्राइटेरिया बताया कि जो प्रोडक्ट्स आपके अठारह से ज़्यादा की होगी ना, जब आप उसको सोर्स करोगे ना तो आपको कम की मिल जाएगी। अब जो एक प्रोडक्ट ऑलरेडी फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि जैसे ये प्रोडक्ट है, ये ऑलरेडी ग्यारह की बिक्री है, ठीक है, तो इस पर तो आपको शिपिंग पड़ जानी है, एक तो आपको इस पर शिपिंग पड़ जानी है, दूसरा मुझे आप ये बताएं कि इसमें आपको कितने मार्जिन उठा लेंगी आप। इस प्रोडक्ट के साथ आप तब जा सकती हैं जब आप बीच में इन्वॉल्व करें अपने थ्री पी एल सेंटर को, वेयर हाउस को। समझ आ रही है मेरी बात? उसमें क्या होगा कि आप इसके बारह पीस मंगवाएंगी, आपको फॉर एग्जांपल ये दो या तीन डॉलर का सोर्स हो रहा होगा, आप इसके बारह से तेरह इन्वेंट्री पीसेस आप इसके उठवा के अपने वेयर हाउस भिजवाएंगी, वहाँ पे इसको रखवा देंगी, ठीक है।
जी जी।
जैसे ऑर्डर आएगा आप इसको ग्यारह का अपने वेयर हाउस से शिप करवाएंगी या बारह का, तो आप कर सकती हैं। अगर आपने डायरेक्ट सप्लायर से भेजना है ना, तो फिर आपकी जो प्राइस होनी चाहिए वो मिनिमम मैंने आपको बताया था कि अठारह से पैंतीस के दरमियान होनी चाहिए कि इतने में सोर्स हो रही हो, बिक्री बेशक वो सौ रुपये की हो, उसकी जो सेलिंग प्राइस है ना अमेज़न पे, वो बेशक ज़्यादा हो, लेकिन sourcing प्राइस की मैंने आपको बात की थी।
नहीं नहीं, जब तक हमने अपने सप्लायर से जी जब तक हमने अपने सप्लायर से चीज़ डायरेक्ट शिप करवानी है तो वो चाहे हम पैंतीस डॉलर के हमें कोई मसला नहीं, लेकिन जब हमने खुद से अपने पैसे लगा के लेनी है तब हमें महंगी है उस हिसाब से ये।
आपको याद होगा जब हम ई रोज़गार का कोई लेक्चर ले रहे थे स्टार्टअप में, तो वो जब कोई थ्री पी एल उसके लिए होलसेल के लिए प्रोडक्ट निकाल रहे थे, आपको शायद याद होगा, तो वो दो डॉलर की या तीन डॉलर की फाइंड आउट कर रहे थे। वो इसीलिए पीएल के लिए या होलसेल के लिए वो इसलिए प्रोडक्ट कम प्राइस की सोर्स करते हैं ताकि वो उसको अपने थ्री पी एल के साथ इन्वॉल्व करके महंगी बेच सकें।
हम्म
और हम लोग कोशिश ये करते हैं कि अगर हमसे ऊपर कोई एफ बी ए सेलर बैठा हुआ है ना, तो हम उसकी इन्वेंट्री देखते हैं कि उसकी इन्वेंट्री कितनी पड़ी हुई है। अगर उसकी इन्वेंट्री ज़्यादा है ना तो हम फिर इस प्रोडक्ट पे नहीं जाते। अगर उसके पास इन स्टॉक कम है, अगर फॉर एग्जांपल पाँच पीस पड़े हैं या छः पड़े हैं, तो फिर हम उस पर जाते हैं। क्यों? हमें पता है भाई ये तो आउट ऑफ स्टॉक होने वाला है और इसके बाद नंबर मेरा ही लगना है। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि अगर बाय बॉक्स इस सेलर के पास है ना, बाय बॉक्स इस सेलर के पास है, ये सारे सारे निज़ाम ना अल्लाह ताला के पास हैं, बाय बॉक्स इसके पास होता है और ऑर्डर इसको आ रहा होता है महंगे वाले को, बाय बॉक्स इसके पास होता है, ऑर्डर इसको आ रहा होता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें होती नसीब की हैं, लेकिन हमने अपनी तरफ से कोशिश पूरी करनी होती है कि हमारी प्राइस कम से कम हो ताकि हम सबसे ऊपर आएँ और सबसे पहले ऑर्डर हमें पड़े। ठीक हो गया, यहाँ तक क्लियर है?
जी। जी।
आज का लेक्चर बड़ा लंबा होने वाला है जो हालात मुझे लग रहे हैं। अच्छा जी, तो Manual Hunting में हमने देखना है कि जो फुलफिल्ड है ना वो मर्चेंट ही होना चाहिए। ठीक है, जैसे ये मर्चेंट है, ये भी मर्चेंट था, और हमने इसको भी ओपन किया, इसको भी किया। मैं ना अभी तक सिर्फ अपना क्राइटेरिया देख रहा हूँ प्राइस वाला। मैं चाह रहा हूँ मेरे प्राइस क्राइटेरिया पे मुकम्मल हो ताकि मैं वो प्रोडक्ट ओपन करूँ। और ऐसी कोई अभी तक मुझे प्रोडक्ट मिल नहीं रही, लेकिन मिल जाएगी, थोड़ी मेहनत है इसके अंदर Manual Hunting में। इसको भी कर रहा है, ठीक हो गया, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, ये इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। तो छोटी प्रोडक्ट्स को मैं क्लोज इस वजह से कर रहा हूँ क्योंकि ये थ्री पी एल के बगैर बेकार है हमारे लिए। ये दो गई है, इसको भी मैं क्लोज कर रहा हूँ, लेकिन ये प्रोडक्ट्स हम सेल कर सकते हैं नो डाउट, क्योंकि इसको फुलफिल वो एफ बी एम सेलर कर रहा है। ठीक है ना। अच्छा एक और बात, जो अमेज़ोन पे ऑलरेडी लिस्टिंग एग्जिस्टिंग है ना, उसका एक क्राइटेरिया ये है कि वो लिस्टिंग तीन महीने पुरानी, यानी कि कम से कम छः महीने पुरानी या नब्बे दिन पुरानी लिस्टिंग होनी चाहिए, बल्कि छः माह पुरानी। मेरा तो क्राइटेरिया ये है कि वो लिस्टिंग छः माह पुरानी होनी चाहिए।
फॉर एग्जांपल इस लिस्टिंग में देखता हूँ कितनी पुरानी है।
यानी हमने जिसकी भी लिस्टिंग हमने कॉपी करके अपने पे लगानी है वो ऑलमोस्ट छह मंथ पुरानी होनी चाहिए।
हाँ जी, अब इसकी वजह पूछें आप मुझसे। इसकी वजह ये है कि अगर अमेज़ोन ने कुछ रिस्ट्रिक्ट करना है ना, उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगानी है या उस लिस्टिंग को डिलीट करना है, तो वो पहले तीन महीने में कर लेता होता है सारे काम। पहले तीन महीने में वो जज करता है। वो उसने अगर किसी को निकालना हो, सस्पेंड करना हो, कुछ भी करना हो, नब्बे दिन बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं पहले वाले। तो तीन महीने वो पूरे कर चुका होता है, छः महीने वाला हमारा एजिंग पॉइंट पूरा हो चुका होता है। अब हमें ये पता होता है कि यार ये ब्रांड जो है ये बिक रहा है, जो प्रोडक्ट बिक रही है ना, अभी ये वाकई जो प्रोडक्ट है बिकने वाली है और ये एक एक सौ अस्सी दिन पुरानी है, ठीक है। और रेटिंग दो सौ से ज़्यादा होनी चाहिए, सेलर रिव्यू जो है वो फोर फोर से ऊपर होना चाहिए, नेगेटिव कमेंट कोई ना हो। और एक चीज़ मैं बताता चलूँ आपको, बार बार, पिछली बार भी बताई थी, दोबारा बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट चीज़ है, समझ लो। अभी दोबारा मैं शायद फिर भूल जाऊँ और ना बता सकूँ आपको। ये जो रेटिंग्स है ना, ये सेलर की रेटिंग्स हैं और ये जो रेटिंग्स हैं ये प्रोडक्ट की रेटिंग्स हैं। ये इसको मिक्सअप नहीं करना आपने। ये जो आप रेटिंग्स देख रही हो ना, ये वाली रेटिंग्स, ये प्रोडक्ट की रेटिंग्स हैं। एक हज़ार चार सौ पच्चीस ये प्रोडक्ट को मिली हुई हैं और ये वाली जो रेटिंग्स मिली हुई हैं ये मिली हुई हैं जो सेलर है, सेल कर रहा है उस प्रोडक्ट को, ये उसकी रेटिंग्स हैं। हमने दोनों ही देखनी है। अगर ज़्यादा सेलिंग रेटिंग वाले प्रोडक्ट को पे आप जाओगी, एक प्रोडक्ट है उसको सारी वो बंदे बेच रहे हैं जो सारी बाबे बैठे हैं, पुराने बैठे हैं, उस पर आप नहीं जाएंगी। उसकी रीज़न पूछें क्यों नहीं आप जाएंगी, क्योंकि वो डिस्ट्रीब्यूशन के साथ बैठे हैं, वो डिस्ट्रीब्यूटर हैं उसके। ये इसका डिस्ट्रीब्यूटर है, ये इसका डिस्ट्रीब्यूटर है, ये एफ बी ए कर रहा है, ये भी डिस्ट्रीब्यूटर हो सकता है, ठीक है।
हम्म।
अब ये जो प्रोडक्ट है ये हार्डवेयर में आती है, ये आप देखो ना, अगर इसका नाम भी प्रो हार्डवेयर के नाम से है, ये होम एंड गार्डन वाले प्रोडक्ट्स।
तो डिस्ट्रीब्यूटर कौन होता है?
डिस्ट्रीब्यूटर वो होता है जो आपको अपने ब्रांड की सेल करने की परमिशन भी देता है और आप आपको वो कहता है कि भाई मेरा जो एम ओ क्यू है ना वो कम से कम पचास का है, कि अगर आप मुझसे परचेजिंग करोगे तो मैं आपको पचास यूनिट दूंगा, इससे कम मैं नहीं दूंगा, या मैं सौ दूंगा या मैं पाँच सौ दूंगा। वो होता है डिस्ट्रीब्यूटर जो आपको होलसेल पे देता है। सप्लायर वो होता है जो आपको जो आपको रिटेल पे देता है।
अच्छा अच्छा ठीक है।
सप्लायर वालमार्ट सप्लायर है, वो आपको होलसेलर नहीं है, वो आपको होलसेल पे नहीं देगा प्राइस, वो आपको रिटेल पे देगा। अब ये देखो, इस पे मैं आया हूँ, इसको मैंने देखा है कि जी ये मेरे थोड़े से क्राइटेरिया पे, थोड़े से क्राइटेरिया पे ये आ रही थी कि ये बीस से ऊपर थी प्राइस इसकी ना, तो मैंने इसको देखा कि इसके ऊपर जो एफ बी एम सेलर को इसका बाय बॉक्स मिला हुआ है, ये एफ बी एम सेलर है, ठीक हो गया, मर्चेंट के पास है, इसके ऊपर मर्चेंट बैठा हुआ है ये। लेकिन यहाँ पे मैंने देखा इसकी एज ज़्यादा है, यहाँ पे देखा इसकी भी एज ज़्यादा है, यहाँ पे भी एज ज़्यादा है, यहाँ पे भी एज ज़्यादा लग रही है मुझे। यहाँ पे थोड़ा हौसला होता है, यहाँ पे थोड़ा सा हौसला हो रहा है कि यार जब ये बेच रहे हैं तो मैं भी बेच सकता हूँ। अब यहाँ पे देखना है हमने थोड़ा सा, यहाँ पे आके हमने अब दिमाग लड़ाना है। यहाँ पे हमने आए और हमने इसको कॉपी किया और आके ना हमने इसको पेस्ट कर दिया गूगल पे। बस ये चेक करना है यहाँ पे कितने की सेल हो रही है। ये मुश्किल ही मिलेगी हमें प्रोडक्ट, मैं इस पे टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता अपना। अच्छा जी, इस पे आए, इसको तीन बेच रहे हैं, ठीक है, और इसको छः बेच रहे हैं, छः लोग बेच रहे हैं इसको, ठीक है। अच्छा जी, और देखते हैं और कौन है। वो मैंने ऑप्शन बी पे कर दिया उनको भी, मेरी कैटेगरी पे अभी तक वो फिट नहीं बैठ रहे। निकालने को तो मैं उसे निकाल लूँगा, सोर्स भी हो जाएगी वो, लेकिन वो हमारे क्राइटेरिया पे नहीं मुकम्मल पड़ती है अभी फ़िलहाल। और ये बात याद रखिएगा तानिया, हंटिंग दस मिनट का या पाँच मिनट का या एक घंटे का या दो घंटे का काम ही नहीं है। मैक्सिमम आठ घंटे डेली आपने हंटिंग को देने हैं। आठ घंटे भी मैं कह रहा हूँ आपको। हमारे मेंटोर्स तो कहते हैं कि अगर पूरा पूरा दिन भी बैठ के आप हंटिंग करते रहो तो शुरू में तो मेहनत है, अगर आप एक महीना इस तरह कर लो ना तो ज़िंदगी संवर जाती है आपकी, क्योंकि आपकी आंखों के सामने से प्रोडक्ट्स गुजर जाती हैं, आपको आइडिया हो जाता है कि यार इस प्रोडक्ट पे मैं पहले गई भी हूँ और ये मैंने पहले सोर्स की हुई है और ये ब्रांड अच्छा है और ये ब्रांड बुरा है और ये नहीं है तो ये वो है। तो आपको ब्रांड्स के नेम याद हो जाते हैं, आपको कैटेगरी को पता लग जाता है, ये सारी चीज़ें आपको with the passage of time practice से पता लग जाती हैं चीज़ें। तो जितना हो सके ना आपने हंटिंग पे फोकस करना है बस।
और हंटिंग के लिए जो सबसे मेन चीज़ है ना, वो है आपकी ब्राउज़र की सेटिंग्स और आपका वीपीएन डिपेंड करता है। अगर आपका वीपीएन अच्छा नहीं है तो आपको ज़िंदगी भर कभी प्रोडक्ट मिलनी कोई नहीं है, आप चाहे जो मर्ज़ी कर लें।
वीपीएन जरूरी है?
हंटिंग के लिए वीपीएन ज़रूरी है। अगर आपके पास वीपीएन अच्छा नहीं है तो आप कभी भी हंटिंग नहीं कर सकते। एक घंटा हो गया क्लास को, और ये अभी मीटिंग एंड होगी तो आप दोबारा रीज्वाइन करेंगी।
ठीक है, मुझे लिंक भेज देना, मैं कर लूँगी।
और मीटिंग्स का बता दूं, वीक में एक मीटिंग होनी है, एक हफ्ते में एक मीटिंग होनी है। यहाँ
डेली बेसिस पे क्लास नहीं होनी?
किस चीज़ की?
डेली बेसिस पे।
डेली बेसिस पे क्लास नहीं होगी तानिया। यहाँ से आपने वीपीएन, क्योंकि मैंने आपसे काम भी लेना है ना, और सिर्फ सिखाना थोड़ी है आपसे, मैंने मुझे पता होना चाहिए कि आपको आता क्या क्या और क्या नहीं आता। ज़ेनमेट मैंने वीपीएन की है, ठीक है, क्रोम एक्सटेंशन की है इसकी। यहाँ पे आके जब आप, अजान हो रही है दो मिनट, अब लैपटॉप पे है ना, वीपीएन डाउनलोड कर लें।
हाँ अच्छा, मैं करती हूँ।